अमाविश्या परविश्य पंच मी एवंग दस मी तेथे होने वाले परगों को तीन सो पैसे दिन प्रूतन किया गया है। बाहर ओने के सथी में दर्वार नहीं लगता है परनतु तीर्थ का जो मात्वा है वो गुरुप स्रण से नहीं चलता। इसमें मेरी कोई आवर्शक्ता नहीं होती इस तीर्थ का महत्व है जो यहां पर आकर के श्रीपंडोखर सरकार दाम के प्रचेत्र इस भूमी को जनमन करता है उसके जीवन में सुक भर जाता है कि शंपूर दुख कट जाते हैं शंपूर ब्यादी खतम हो जाती हैं भावतिक वाद के जीवन में जो भी गती अवरोध होता है वो सब गती अवरोध कट जाते हैं यह हनवांजी पंडुकर सरकार की महमा और श्रीय हनमान जी पंडुकर सरकार की लीला है कि श्री तरकाल दर्शी दिवदर्वार में श्रीय हनमान जी पंडुकर सरकार के दर्संद कन्य मात्र से जीवन में सभी के मंगल हो जाता है और इसके लिए हमारे बाबा गोस्ट साजी लिखते है जब जीवन में मंगल हो जाए तो परमात्मा को भी धन्वाद बोले और परमात्मा का भी बादन करे ये परमात्मा के तुमारी किरपास से सब मंगल हो गया सब के जीवन मंगल हो और बाबा गोसोंतिसा जी लिखते हैं कि मंगल अभवनिया मंगल हारी दिर्भाव सो दसरत अजर्वे हारी तो यहां पर इस चौपाई को यह रामचरत मानस की पंती को यह महामंत्र को बिशुकल ल्यारत हो सबके जीवन में सुको जैसे भगवान मुझे सपलता मिली है ऐसे सबको सपलता मिले सबके जीवन मंगल हो इस प्रकार से हनमान जी का और स्री राम जी महाराज का नमन करके हनमान जी महाराज से प्रातना करें कि हमारा तो मंगल हो गया इसर से प्रातना है स्री राम जी माज़ से प्रात्ना है कि सब के जीवन मंगल हो ऐसा करके परमात्मा को नमन करें